विदेशों में नौकरी के प्रति सचेत रहें। मंत्रालय नई दिल्ली विदेश मंत्रालय ने विदेशों में नौकरी देने संबंधी लुभावनी पेशकश करने वाली कंपनियों से भारतीय नागरिकों को सचेत रहने एवं पूरी जांच परखने करने का सुझाव दोहराते हुए शुक्रवार को कहा कि म्यांमार, कंबोडिया, लाओस में फंसे सभी भारतीयों को सुरक्षित निकालने के लिए प्रयास जारी है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागवी ने साप्ताहिक प्रेस संवाददाताओं से कहा कि जहां तक म्यांमार में फंसे भारतीय नागरिकों का सवाल है, हम इस मामले को देख रहे हैं जिनमें फर्जी पेशकश की गई है। उन्होंने कहा कि अब तक करीब 50 लोगों को सुरक्षित निकाला गया है और कुछ लोग अभी भी फंसे हुए हैं। वार्ता में उन्होंने कहा कि कुछ सुरक्षित निकाले गए लोग लौट आए हैं, जबकि कुछ लोग अवैध प्रवेश के मामले में वहां की पुलिस की हिरासत में हैं। खबरों में म्यांमार में 300 लोगों के फंसे होने की रिपोर्ट के बारे में पूछे जाने पर बागची ने कहा कि कुछ लोग वहां फंसे हैं, लेकिन यह संख्या निश्चित तौर पर 300 नहीं है। इन लोगों को निकालने के प्रयास जारी हैं। विदेश कहा, म्यांमार, कंबोडिया, लाओस में फंसे सभी भारतीयों को सुरक्षित निकालने के लिए प्रयास जारी है। मंत्रालय के प्रवक्ता ने बताया कि लाओस और कंबोडिया से अब तक 80 लोगों को सुरक्षित निकाला गया है। उन्होंने कहा कि हमने पिछले महीने परामर्श भी जारी किया है, जिसमें ऐसी लुभावनी पेशकश करने वाली कंपनियों से सचेत रहने को कहा गया था। गौरतलब है कि इससे पहले बागची ने कहा था कि दक्षिण पूर्वी म्यांमार के मेवाती क्षेत्र में बंधक बनाए गए भारतीयों के विषय से मंत्रालय अवगत है। थाईलैंड में आईटी कंपनियां रोजगार के लिए भारतीय श्रमिकों की भर्ती करती हैं, जिन्हें म्यांमार ले जाया जाता है। इनमें से कुछ के अवैध रूप से जाने की भी खबरें आती हैं। इस विषय में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने म्यांमार में अवैध रूप से बंधक बनाए गए भारतीयों को बचाने एवं वापस लाने के लिए बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से हस्तक्षेप करने की मांग की थी।